अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to Amreen Ismail family vlogs. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक हो गए, हम भी ठीक ठाक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो फ्रेंड्स अभी है ना सुबह का टाइम था, सिक्स थर्टी हो रहे थे फजर के बाद। तो हम लोग है ना बाहर निकले थे, ऐसी बाहर है ना सुबह सुबह निकले, अच्छा लग रहा था। बहुत टाइम के बाद है ना फजर के बाद बाहर रोड पे ऐसा अच्छा लगता है ना, बाहर ज़रा लॉन्ग ड्राइव पे गए, ट्रॉल मारे। तो यहाँ पर आ गए थे, ये मेरे भाई ये अब्बास के साथ आए थे हम लोग। मेरे छोटे भाभी और अब्बास दोनों के साथ मैं आई थी और muzammil muzaffar सो रहे थे, उन लोग को भी लेके बाहर निकलना सोची, लेकिन बच्चे उठ रहे नहीं थे, इतनी गहरी नींद में थे। ये देखिए mudassir। तो फ्रेंड्स हम लोग घर को जा रहे हैं, नाश्ता ले लिया और गरम गरम नाश्ता लेके है ना घर पे जाके करेंगे मम्मी लोग के साथ, सबके साथ। तो है ना फ्रेंड्स हम लोग जहाँ से नाश्ता लिए वो है ए वन टोली चौकी का पुराना है वो। वहाँ पर तकरीबन है ना पंद्रह साल से भी ज़्यादा शायद, मेरे को तो नहीं मालूम, मैं जब से छोटी हूँ वहाँ से लाते थे पापा। ए वन से बहुत ज़्यादा टेस्टी मिलता वहाँ पर, इडली और वड़ा तो बहुत ज़्यादा टेस्टी रहता। तो वो वहाँ से निकल गए थे नाश्ता लेके, लेकिन है ना रोड रास्ते में ना रोड ज़रा ख़राब थी, तो घर को है ना दूसरे रास्ते से जा रहे थे फिर के। वैसे में भी है ना अच्छा लग रहा था सुबह के टाइम पे ना गाड़ी में गाने सुन लेते हुए। और किस किस मेरे को तो लगता है हर हर बच्चियों को या फिर लेडीज़ को है ना बाहर ट्रॉल मारना, बाहर निकलना बहुत ज़्यादा पसंद आता। तो वैसे है ना हम लोग घर पे पहुंच गए थे और mudassir को है ना सुबह सुबह ट्रॉल मिल गई, खुश हो गए लोग।
ਕੱਲੀ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਕੁੜੀ
और यहाँ पर मम्मी के घर को आने के मज़े ही अलग है, लेट सो रहे, कभी जल्दी उठ रहे, मतलब।
शर्मा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर cerelacrecipe बना रहे, ये Homemadecerelacrecipe है, बाहर का cerelacrecipe नहीं देना बच्चों को क्योंकि घर का ही बेस्ट रहता। बाहर के cerelacrecipe में है ना शुगर ऐड रहती, तो वो अनहेल्थी, बच्चों की जल्दी जल्दी तबीयत ख़राब होती उससे। आप लोग ज़रूर है ना ये घर का cerelacrecipe बनाइए, दालों से बच्चों को बहुत ज़्यादा अच्छा हाई लेवल प्रोटीन मिल जाता। यहाँ पर मैं है ना मसूर की दाल, चने की दाल, तुअर की दाल, मूंग की दाल और ये माश की दाल, पांच दाल भी है ना एक कप एक कप ऐड कर ली हूँ। और ये है राइस, राइस है ना टू कप ऐड कर ली हूँ। आप चाहे तो दूसरे चीज़ से भी मेजर कर सकते हैं। ये है काजू और बादाम पंद्रह पंद्रह ली हूँ, आप ग्लास कटोरी से भी ले सकते हैं। सब वन वन कप डालना है, वन ग्लास वन कटोरी कुछ भी लेके आप मेजर कर सकते हैं। इसको दो तीन घंटे है ना पानी में भिगा के रख देंगे। ये सारे दाल और काजू बादाम पानी में दो तीन घंटे है ना भिगा कर रख देते हैं। अब इसको दो या तीन पानी से अच्छे से वॉश कर लेंगे और पूरा पानी ड्रेन कर लेंगे। जैसा इसका पानी ड्रेन हो जाता ना, फाइव मिनट्स ऐसे ही रख देंगे ताकि पूरा पानी अच्छे से ड्रेन हो जाए।
स्टेनर से मदद से है ना पूरा पानी ड्रेन कर ली हूँ। और आप चाहे तो इसको धूप में भी सुखा सकते हैं। मैं यहाँ पर फ़ैन के नीचे कॉटन के कपड़े पे सुखा रही हूँ और ये जो बादाम का छिलका है ना उसको निकाल लेंगे। ये दो तीन घंटे भिगा कर रखे थे, स्मूथली बादाम का छिलका निकल जाता। ये हाइजीनिक बनाने के लिए है ना आप लोग घर में ही फ़ैन के नीचे सुखाइए, क्योंकि है ना बाहर धूप में सुखाने से हवा से है ना धूल आ सकती। और ये देखिए छिलका पूरा निकालिए और ये दो तीन घंटे में ना फ़ैन के नीचे अच्छे से सूख गया, ये ड्राई हो गया एकदम। तो अब इसको पूरा है ना कलेक्ट कर लेंगे, उठा लेंगे। और ये अच्छा सूख गया है, इसमें एक आवाज़ आ रही देखिए। अब नेक्स्ट है ना एक कढ़ाई लेके उसमें थोड़ा सा घी ऐड कर लेंगे वन स्पून, और इसमें है ना मखाने डालेंगे। आपके हिसाब से ज़्यादा और कम डाल सकते हैं, कितने भी मखाने ले सकते, कुछ नहीं होता, बच्चों के लिए बहुत ही हेल्थी है। तो आप लोग ज़रूर ट्राई करिए। इसको अच्छे से रोस्ट करके निकाल लेंगे। ये देखिए थोड़ा सा है ना ब्राउन हो गया है, इसका कलर चेंज हो गया है, तो इसे निकाल लेंगे। और वही कढ़ाई में है ना ये सारा जितना भी सूख गया था, ये ड्राई हो गया था ना पूरे दाला, इसको अब अच्छे से रोस्ट कर लेंगे और बार बार मिक्स करते रहेंगे ताकि नीचे वाला पोर्शन ना जले। अगर एक साइड भी जल गया तो है ना बच्चों को खाने में कसाला टेस्ट आता। तो इसको अच्छे से रोस्ट हो गया था, ये देखिए। और ये गरम है, इसको ठंडा करे बाद है ना ग्राइंडर में थोड़ा थोड़ा डालकर फाइन पाउडर बना लेंगे। ये देखिए अच्छे से पाउडर बन गया है ये। ऐसे करके पूरा सेम पूरा है ना थोड़ा थोड़ा करके ग्राइंड करके पाउडर बना लेंगे। आप चाहे तो इसको है ना एक जार में डाल कर रख सकते हैं कांच के बॉटल में। और यहाँ पर ये बनाने का मेथड देखिए, थोड़ा सा घी लेंगे, बिल्कुल थोड़ा, हाफ स्पून से कम। और ये जैसा घी मेल्ट होते हैं ना, ये जो पाउडर बना के रखे इसको टू स्पून भर के ऐड कर लेंगे और इसको अच्छे से रोस्ट कर लेंगे घी में। एक अच्छी स्मेल आती और बच्चे भी है ना शौक से खाते ये घी में ऐसा रोस्ट करके बनाने से। आप चाहे तो इसमें है ना सॉल्ट ऐड करिए और बच्चों को है ना सॉल्ट तो अवॉइड करना है, आप चाहे तो बिल्कुल थोड़ा भी ऐड कर सकते। इसको थोड़ा सा पानी डालकर कुक कर लेंगे और इसमें थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट डालने से सौंधा सौंधा मज़ा आता, बच्चे शौक से खाते। तो आप लोग देखिए muttalib खा रहे और माशाल्लाह इसको ऐसे ही पका लेंगे। थोड़ा ये है ना अच्छा घट हुए तक कुक कर लेंगे सिम पे, हाई फ्लेम पे नहीं बनाएंगे क्योंकि फिर साइड अगर ये जो बर्तन है ना भगोने के साइड जल गए तो टेस्ट ख़राब हो जाता, तो सिम पे पकाएंगे। और ये एक बाउल में निकाले थे, इसको पहले ठंडा कर लेंगे। पूरा ठंडा हुए तो भी है ना खाने का मज़ा नहीं रहता क्योंकि इसमें घी है तो है ना आप लोग चमचे से जल्दी जल्दी इसको ठंडा कर लेंगे। पहले ऐसा मिक्स करते रहे तो ठंडा हो जाता और कुनकुना रहे जब भी खिलाएंगे।
तो फ्रेंड्स अभी शाम का टाइम था, मैं और मेरे भाभी दोनों मिलके है ना यहाँ पर दलिया एंजॉय कर रहे थे। इतना टेस्टी बना था, उसके साथ में है ना प्याज और दही था, बहुत अच्छा बना था। मेरे चैनल पे है ना दलिया की रेसिपी है, आप लोग भी ट्राई करिए।
तो फ्रेंड्स muzammil muzaffar है ना बहुत ज़्यादा केयरिंग है, अपने दोनों छोटे भाइयों को, mudassir को, muttalib को बहुत संभालते हैं। ये देखिए muzaffar muttalib को संभाल रहे माशाल्लाह। तो फ्रेंड्स यही था आज का व्लॉग और रेसिपी पसंद आया तो like share comment and subscribe करना मत भूलिए। फ्रेंड्स चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर कल मिलेंगे इंशाल्लाह। Allahafiz.